कहानी थोड़ी फिल्मी है लेकिन सच्ची भी। कहानी उस औरत की है जो फिल्मी पर्दों पर जितनी बोल्ड थी शायद असल ज़िंदगी में उतनी नहीं हो पाई। कहानी है बीते ज़माने की ग्लैमरस एक्ट्रेस Zeenat Aman की। यूं तो पिछले काफ़ी समय से वो लैमलाइट से दूर हैं, लेकिन अब वह जल्द ही बॉलीवुड में कमबैक करने वाली हैं। जी हाँ, खबरें आ रही हैं कि आशुतोष गोवारिकर एक फिल्म बना रहे हैं पानीपत, उसमें इन जीनत का कैमियो है, मतलब कि एक छोटा सा किरदार जिसका इम्पैक्ट काफ़ी दमदार होता है। फिल्म में जीनत सकीना बेगम का किरदार निभाने जा रही हैं। जीनत उन्नीस सौ सत्तर की मिस एशिया पैसिफिक रह चुकी हैं। वैसे तो उन्होंने अपने फिल्मी करियर की शुरुआत उन्नीस सौ इकहत्तर में फिल्म हलचल से की थी, लेकिन इन्हें असल पहचान दम मारो दम से मिली। इस फिल्म के बाद सत्तर के दशक में इनकी पॉपुलैरिटी इतनी बढ़ गई थी कि हर मैगजीन के कवर फोटो पे इनका ही फोटो रहता था। हालांकि पॉपुलैरिटी के साथ साथ यह विवादों में भी घिरी रहती थी क्योंकि इन्होंने काफ़ी बोल्ड सीन्स दिए थे। वैसे उनके पर्सनल लाइफ की बात करें तो जीनत का नाम उनके ही दौर के एक चार्मिंग एक्टर संजय खान के साथ जुड़ा था। उस समय दोनों के प्यार की खबरें इंडस्ट्री में फेमस थीं। खबरों की माने तो फिल्म अब्दुल्ला की शूटिंग के दौरान दोनों ने गुपचुप रूप से शादी भी कर ली थी। रिश्ते में करवाहट और अनबन तो लगी रहती है। एक बार की बात है, एक पार्टी के दौरान संजय खान ने Zeenat Aman को जमकर मारा था, खूब पिटाई की थी उनकी। संजय ने उन्हें इतना मारा था कि उनका जबड़ा तक टूट गया था। उनकी जॉ लाइन तो ठीक हो गई, लेकिन उनकी दाहिनी आंख खराब हो गई। जब दोनों के रिलेशन के बारे में संजय की पत्नी को पता चला तब काफ़ी हंगामा हुआ। फिर जीनत और संजय का रिश्ता खत्म हो गया। संजय खान ने अपनी biography the big mistake of my life में इसका जिक्र भी किया है। इन सब के बाद साल उन्नीस सौ पचासी में Zeenat Aman ने एक्टर मजहर खान से शादी कर ली और दो बेटों को भी जन्म दिया, लेकिन इनका रिश्ता ज़्यादा देर तक नहीं निभ पाया क्योंकि दोनों के बीच हमेशा अनबन लगी रहती थी और यहाँ तक कि मजहर जीनत को मारते पीटते भी थे। उन्नीस सौ अंठानवे में किडनी फेल होने की वजह से उनकी मौत हो गई। खबरों की माने तो जीनत अपने पति के साथ काफ़ी परेशान थी और उनको लेके बहुत परेशान रहती थी, इसलिए उन्होंने तलाक की अर्जी भी दे दी थी, लेकिन उससे पहले ही मजहर दुनिया छोड़कर चले गए। वैसे एक समय ऐसा भी था जब Zeenat Aman का नाम पाकिस्तान के पूर्व क्रिकेटर इमरान खान के साथ भी जोड़ा गया था।
अगर आप हमें Facebook पर देख रहे हैं तो Like करें, सी फर्स्ट करें, YouTube पर देख रहे हैं तो Subscribe करें, बेल आइकन दबाएं और हमसे जुड़ी सारी नोटिफिकेशन तुरंत पाएं।